संज्ञा। बच्चों, आपके आसपास दिखने वाली हर चीज़ का नाम होता है। नाम के कारण ही हम वस्तु आदि की पहचान आसानी से कर पाते हैं। व्याकरण में ये नाम ही संज्ञा कहलाते हैं। आओ संज्ञा के बारे में जानें। प्रिया अपने पापा के साथ आगरा घूमने गई। वहाँ उन्होंने खूब सारे खिलौने और मिठाइयाँ खरीदी। फिर वे ताजमहल देखने गए। यह अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। ताजमहल को शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में बनवाया था। वह मुमताज़ से बहुत प्रेम करता था। इन वाक्यों में आए रंगीन शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम हैं। व्यक्ति, प्रिया, पापा, शाहजहां, मुमताज़ महल। वस्तु, खिलौने, मिठाइयाँ। स्थान, आगरा, ताजमहल। भाव, याद, सुंदरता, प्रेम। किसी भी वस्तु, व्यक्ति, प्राणी, स्थान या भाव आदि का बोध कराने वाले शब्द संज्ञा कहलाते हैं। संज्ञा के भेद, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी एक विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु का बोध कराते हैं, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, चार मीनार विश्व की ऐतिहासिक इमारत है। साक्षी एक मिलनसार लड़की है। इन वाक्यों में केवल चार मीनार या साक्षी के बारे में बताया गया है। किसी अन्य स्थान व व्यक्ति के बारे में नहीं। अतः चार मीनार व साक्षी को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहेंगे। विशेष बिंदु। सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी आदि व्यक्तिवाचक संज्ञा मानी गई हैं, क्योंकि हमारे सौरमंडल में एक ही सूर्य, चंद्रमा तथा एक ही पृथ्वी है। महीनों के नाम व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हैं। जातिवाचक संज्ञा। जो शब्द एक ही प्रकार की सभी वस्तुओं, प्राणियों या स्थानों का बोध कराते हैं, उन्हें जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, नदी बहती है। जब हम नदी कहते हैं तो वह कोई भी नदी हो सकती है। हमें केवल उस वस्तु का ध्यान आएगा, किसी अन्य वस्तु का नहीं। विशेष बिंदु। सभी समूहवाची शब्द जातिवाचक संज्ञा में आते हैं। उदाहरण, कक्षा, सेना आदि। धातु तथा द्रव्य पदार्थों के नाम भी जातिवाचक संज्ञा होते हैं। उदाहरण, सोना, चांदी, तांबा, लोहा आदि।
फलों तथा सब्जियों के नाम विशेष होते हुए भी जातिवाचक संज्ञा में आते हैं, क्योंकि वे एक नहीं अनेक होते हैं। उदाहरण, आम एक फल विशेष का नाम है, पर यह एक होते हुए भी अनेक होते हैं, अतः इन्हें जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत माना जाता है। भाववाचक संज्ञा। जो शब्द किसी वस्तु या व्यक्ति के गुण, दोष, अवस्था, दशा या स्वभाव के बारे में जानकारी देते हैं, वे भाववाचक संज्ञा कहलाते हैं। उदाहरण, मोटापा, सुंदरता, बुढ़ापा। विशेष बिंदु। भाववाचक संज्ञा को देखा नहीं जा सकता, पर उसे महसूस किया जा सकता है। कुछ संज्ञाएँ मूल रूप से भाववाचक होती हैं। उदाहरण, सत्य, परोपकार, ईमानदारी, दुख, सुख आदि। कुछ भाववाचक संज्ञाएँ बनाई जा सकती हैं। मनुष्य, मनुष्यता, कठोर, कठोरता, हरा, हरियाली, खट्टा, खटास, छोटा, छुटपन, मोटा, मोटापा, विशाल, विशालता, हंसना, हँसी, देव, देवत्व। गुरु, गुरुता या गुरत्व, बुरा, बुराई, लाल, लालिमा, ऊँचा, ऊंचाई, बच्चा, बचपन, गरम, गर्मी या गर्माहट, मिलना, मिलावट, शत्रु, शत्रुता, लड़का, लड़कपन। सुंदर, सुंदरता, अच्छा, अच्छाई, मीठा, मिठास, गहरा, गहराई, बूढ़ा, बुढ़ापा, गिरना, गिरावट, पढ़ना, पढ़ाई, मित्र, मित्रता, अपना, अपनापन। कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं। पहला द्रव्यवाचक संज्ञा, दूसरा समुदायवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी धातु या द्रव्य पदार्थ आदि के बारे में जानकारी देते हैं, उन्हें द्रव्यवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, सोना, चांदी, घी, तेल, पानी, पीतल, तांबा आदि। आजकल सोना महँगा है। समुदायवाचक संज्ञा। जो शब्द किसी प्राणी या वस्तु आदि के समूह या समुदाय के बारे में जानकारी देते हैं, उन्हें समुदायवाचक संज्ञा कहते हैं। उदाहरण, सभा, जनता, सेना, झुंड आदि। चौराहे पर लोगों की भीड़ थी। अब तक हमने सीखा, किसी वस्तु, व्यक्ति, प्राणी, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा। कुछ विद्वान संज्ञा के दो भेद और मानते हैं, द्रव्यवाचक संज्ञा, समुदायवाचक संज्ञा।